आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है, हाल ही में कुछ अखबारों ने हमारे शहर के आसपास के गांवों में मलेरिया के मामले बढ़ने की खबर प्रकाशित की। जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने वैज्ञानिकों और उनकी टीम से प्रभावित क्षेत्रों का सर्वेक्षण कर आवश्यक उपाय सुझाने को कहा। सर्वेक्षण में पाया गया कि वहां जन सुविधा की हालत खराब है। इसके परिणामस्वरूप काफी गांवों में पानी और कचरा आसपास एकत्र हो गया है। इससे मच्छरों और बीमारी फैलाने वाले कीट पतंग जैसे कॉकरोच आदि के फलने फूलने की उचित माहौल मिला है। कक्षा में आपने मानव रोगों के बारे में जो पढ़ा है उसे याद करें और निम्नलिखित प्रश्नों का जवाब दें। मलेरिया का क्या कारण है और कौन सा वाहक जीव या वाहक कीट इसे फैलाता है? तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। ठीक है, तो जो मलेरिया है उस मलेरिया के जो परजीवी रहते हैं, ठीक है, जो कि एक प्रोटोजोन है या फिर उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है प्लाज्मोडियम। मलेरिया जो कि एक परजीवी यानी कि प्लाज्मोडियम, उस प्लाज्मोडियम के द्वारा जो मानव शरीर है उस मानव शरीर में टॉक्सिन रहते हैं, उस मानव शरीर में टॉक्सिन पैदा कर देता है वह, और उसी के कारण ही मलेरिया होता है। ठीक है, और होता कौन से कीट के कारण है, यानी कि इसका वाहक कीट कौन है, तो इसका वाहक कीट है मादा एना, मादा एना फिलीज मच्छर। ठीक है, जो कि मनुष्यों का खून चूसता है। इस दौरान मलेरिया का जो परजीवी रहता है वह उनके शरीर में डाल देता है, जिसके कारण जो शरीर में मलेरिया हो जाता है। ठीक है, यह था प्रश्नों का उत्तर। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।